ऐसी मसीने जिने देखकर आप हैरान रह जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं यह है प्लास्टर लेंग मसीन दीवार बनाने के काम को जल्दी से निप्टाने के लिए इस स्पेशल प्लास्टर लेंग मसीन को बनाय गया है इसके कंटेनर में वरकर द्वारा प्लास्टर डाला जाता है फिर इसे आगे खींच लिया जाता है जिससे प्लास्टर काफी सफाई से कॉंक्रेट ब्लोक्स पर लग जाता है इस तरह की मशीनों का इस्तिमाल कॉंक्रेट से बने ब्लोक्स की दिवारों को जल्दी जल्दी बनाने के लिए किया जाता है यह है जैक हैमर इस एडवांस मसीन का इस्तिमाल फ्लोर पर लगी टाइल्स को हटाने के लिए किया जाता है इस मसीन में एक हैमर लगा है जो की वाइबरेट करते हुए टाइल्स पर साइड से प्रेसर डालता है जिससे टाइल्स एक जटके में ही उखड जाती है ये है पेवर लेंग मसीन बड़ी जगों पर कॉंक्रेट ब्लोक बिचाने के लिए इस एडवांस मसीन को बनाया गया है ये मसीन कॉंक्रेट ब्लोक के एक पूरे ब्लोक को ही उठा कर जमीन पर बिचा देती है ये है ओटोमेटिक प्लास्टरिंग मसीन दिवारों पर प्लास्टर के काम को जल्दी से निप्टाने के लिए इस ओटोमेटिक प्लास्टर लेंग मसीन को बनाय गया है सबसे पहले इस मसीन को दिवार के पास रखा जाता है फिर इसमें वरकर के दौरा प्लास्टर को लोड किया जाता है और इसमें लगे एक बटन को दबाने के बादamar अपना काम सुरू कर देती है जिन दिवारों पर इनसानों दौरा प्लास्टर करने में घंटों लग जाते हैं वहीं ये मशीन इस काम को महज कुछी मिंटों में निप्टा देती है। ये है ब्लोक स्प्लिटर। कॉंक्रेट ब्लोक्स को बिचाते समय अक्सर आपने देखा होगा कि किनारों पर थोड़ी जगे रह जाती है। इसलिए उन्हें अच्छी तरह काफी सफाई से बढ़ने के लिए इन जगों का नाप लिया जाता है। और इन ब्लोक्स पर निसान लगाया जाता है। फिर इन ब्लोक्स को ब्लोक्स स्प्लिटर के जरिये एक फिक्स सेप में तोड़ कर बची हुई जगे में डाल दिया जाता है। जिससे इनके किनारे काफी सफाई से अच्छी तरह भर जाते हैं। ये है मेक्स रिपर। इस मशीन का इस्तिमाल घर बनाने के बाद उनकी दिवारों पर लाइट फिटिंग के लिए नालिया बनाने के लिए किया जाता है। इंसानों द्वारा कई घंटों में होने वाले इस काम को ये मशीन महज कुछी मिंटों में कर देती है। ये मशीन दिवारों पर काफी आसानी से नाली बनाती जाती है। वो भी बीना किसी आवाज और धूल उड़ाय बगेर। ये है रीबार टाइंग मसीन इस चोटी सी एडवांस मसीन का इस्तिमाल घर की छट बनाते समय उसमें लगने वाले लोहे के सरीयों को बांधने के लिए किया जाता है। ये एक बैटरी से चलने वाली मसीन है जिसमें एक वाईर का छोटा बंडल डाला जाता है। फिर इसी वाईर का इस्तेमाल ये मसीन सरीयों को बांधने के लिए करती है। ये मशीन एक गंटे में करीब 1000 से भी ज़्यादा सरीयों को बांच सकती है ये है brick handle, ये एक काफी कमाल का handle है इस handle में आप एक size को set करके एक साथ कई सारी इटे और cement blocks को आसानी से उठा सकते हैं इस हैंडल के जरिये ब्रिक्स उठाने से हातों को होने वाले नुकसान से उन्हें बचाये जा सकता है ये ब्रिक हैंडल 30 किलो तक का वेट उठा सकता है दोस्तो आपको इन सभी में से कौन सी मसीन जादा इंट्रेस्टिंग और यूचफुल लगी अपने विचारा में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आये तो प्लेजी से लाइक और सेर करना नहीं भूले और ऐसा ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं